देखो भाई, जो आपका चैप्टर चल रहा है वो आपका profitrandloss कि जो आपके अंदर डिस्काउंट था वो आपका भी समाप्त हुआ है, ठीक है। अब आपके एक profitrandloss की मिसलिनियस सीट है जिसको आप कहते हो विविध सीट, सही है। इसके अंदर क्या है, आपके वो क्वेश्चन होंगे जो आपके मैंने इन सीट में नहीं कराए, आपके तीन सौ के आसपास क्वेश्चन हो चुके हैं। तो देखो मिसलिनियस में आपका क्या है, देखो आपने सुना होगा एक dishonest Seller, dishonest Seller, बेईमान दुकानदार, बेईमान दुकानदार, बेईमान दुकानदार। अब आप मुझे एक बताओ, अगर आप किसी दुकानदार की बात करते हो, जो सेलर होता है वो आपका जो चीट कर सकता है वो दो तरीके से धोखाधड़ी कर सकता है। कितने तरीके से? दो तरीके से। एक तो क्या खरीदते समय और एक क्या बेचते समय। तो ये जो आपका dishonest Seller है, जो आपका बेईमान दुकानदार है, वो आपका दो तरीके से कर सकता है गड़बड़ी, एक क्या खरीदते समय और एक क्या बेचते समय। देखो खरीदते, जब मैं बात करता हूं खरीदते समय, खरीदते समय क्या क्या, एक तो होगा आपका जब दुकानदार जब दुकानदार खरीदते समय धोखा धड़ी करेगा। जैसे मैं आपसे कह दूं भाई मैं दुकानदार हूं, मैंने क्या काम करा, मैं गया तो एक किलो चीनी लेना था, पर मैं कितने ले आया, मैं बारह सौ ग्राम चीनी ले आया। यानी क्या भैया, जब वो दुकानदार एक हज़ार ग्राम की जगह एक हज़ार ग्राम की जगह कितनी ले आएगा, मान लो बारह सौ ग्राम ले आया। अब आप क्या होगे भैया, जो दुकानदार होगा वो ज़्यादा कैसे ले आएगा? आप मुझे बताओ, मैं किसी दुकान पर रोज़ सामान लेने जाता हूँ, मेरी अपनी दुकान है, मैं रोज़ सामान लेने जाता हूँ किसी दुकान पर, रोज़ जाता था रोज़ जाता था, जो जहाँ पे मैं जाता था तो उसका भी एक दिन विश्वास बन जाएगा कि यार ये तो रोज़ लेना आता है, कि एक काम करो आप जाओ खुद चीनी ले लो। तो उसने क्या कहा, मैं पचास किलो चीनी लेने गया, उसने मुझसे कहा आप एक काम करो आप पचास किलो चीनी खुद तोल लो। तो भैया क्या होगा, मैंने पचास की जगह कितनी तोल ली, मैंने पचास की जगह तोल ली बावन किलो, मैंने पचपन किलो तोल ली। तो क्या करा मैंने, खरीदते समय कर ली, धोखे दड़ी कर ली। तो आप मुझे एक बात बताओ, मैंने मुझे लेना कितना था, हज़ार ग्राम, मैं ले आया कितना, बारह सौ ग्राम। तो एक बात मैं कितना फालतू लाया, दो सौ ग्राम तो फालतू लाया। कितना फालतू लाया, दो सौ ग्राम। किस पे, तो दो सौ हज़ार का कितने ग्राम है। तो भैया कितने परसेंट का लाभ होगा मेरे को, मेरे को यहाँ लाभ हो जाएगा बीस परसेंट का मेरे को हो जाएगा प्रॉफिट। आगे बात समझ में। या आप एक चीज़ देखो, आप एक चीज़ हमेशा याद रखना भैया, जो कम वाला होगा वो पहले आता है। भैया देखो लाना कितना था, हजार, भैया लाना था हज़ार, वो लिया है कितना, बारह सौ। तो अगर मैं आपसे अनुपात की बात करता हूँ तो क्या आएगा, हज़ार अनुपात बारह सौ, दो जीरो दो जीरो दो से जाएगा पाँच बार, दो से जाएगा छः बार। तो भैया लाना पाँच था, ले आया छः, तो कितना फालतू लाया एक, किस पे पाँच, एक पाँच का कितने परसेंट, तो क्या जाएगा बीस परसेंट का इसने यहाँ पे इसको धोखे धड़ी कर दिया, आपका तो बीस परसेंट इसको लाभ हो जाएगा। भाई एक बात बताओ, वो जो पैसे दे के आया वो तो एक हज़ार ग्राम के दे के आया है, और माल कितने के लिए आया, बारह सौ ग्राम का। अगर मैं आपसे कह दूं एक ग्राम एक रुपये का था, तो हज़ार ग्राम कितने का होगा, हज़ार रुपये का। भैया वो देखे कितना रुपये आया है, हज़ार रुपये, और माल कितने का ले आया, बारह सौ रुपये का, तो धोखाधड़ी नहीं हो गई है। तो भैया क्या होता है, जो दुकानदार होगा एक तो वो खरीदते समय खरीदते, और एक क्या होता है बेचते समय। तो इस समझ में आ गया ना, जो वो खरीदते समय करेगा, when seller buy instead of एक हज़ार ग्राम बाय बारह सौ ग्राम, यानी जब एक दुकानदार एक हज़ार ग्राम की जगह बारह सौ ले आएगा, ठीक है, लाना कितना था हज़ार, और इसके कितना ले आया बारह सौ, तो धोखाधड़ी तो है भी। कब, खरीदते समय, जब वो बाय कर रहा था प्रोडक्ट को, तो हज़ार ग्राम की जगह कितना ले आया बारह सौ, तो खरीदते समय उसने धोखाधड़ी कर दी। समझ में आ गया। एक तो रहेगा खरीदते समय, क्या करेगा बेचते समय। देखो एक बात आप, आप हमेशा याद रखना, जो दुकानदार होगा जो धोखाधड़ी करेगा वो हमेशा क्वांटिटी में कर सकता है, कभी भी प्राइस में नहीं करेगा। अब एक बात तो, अगर सौ रुपये लिखा तो सौ ही लिखा है, ये थोड़ी कहते हैं एक सौ बीस दो मेरे को क्या। तो जो भी दुकानदार होगा वो हमेशा बाट में गड़बड़ी कर देगा, तोलना हज़ार ग्राम था आठ सौ ग्राम तोल के दे देगा, ठीक है। तो हमेशा दो तरीके से, खरीदते समय या बेचते समय। मान लो ये लड़का है, ये मेरे पास एक किलो चीनी लेना आया, देनी कितनी थी एक किलो, और दे कितनी थी आठ सौ ग्राम, तो क्या करा बेचते समय भी धोखाधड़ी कर दी। तो एक तो खरीदते समय, एक क्या बेचते समय। तो खरीदते समय कैसा करेगा, लाना हज़ार था ले आया बारह सौ, तो दो सौ की धोखाधड़ी कर दी। समझ में आ गई बात, इसको आप नोट करें, आगे बात करते हैं। देखो भी आगे, ये तो हो गया आपका खरीदते समय। अब एक क्या करेगा वो बेचते समय। अब आप उसको देखो बेचते समय, देखो भाई बेचते समय जब दुकानदार बेचते समय कस्टमर से धोखा धड़ी करेगा। अब देखो कस्टमर से वो कैसे करेगा, देना तो एक हज़ार ग्राम था, कितना देना था एक हज़ार, और दिया कितना आठ सौ ग्राम दिया, तो धोखाधड़ी तो है भाई। एक बात तो बताओ, कस्टमर को आपको एक हज़ार ग्राम देना था और आपने दिया कितना आठ सौ, तो आपने दो सौ ग्राम मार लिया ना उससे। तो आप मुझे एक बात बताओ, मैंने आपसे कहा आप हमेशा पहले कम वाला रखना, कम कितना है आठ सौ, देना दिया कितना आठ सौ और देना कितना था एक हज़ार। तो भैया कम वैल्यू पहले रखना, आपका भी गलती नहीं, कम वैल्यू पहले और बड़ी वैल्यू बाद में रखना, कभी गलती नहीं होगी आपसे। तो आप मुझे बताओ देना कितना था आठ सौ, दिया कितना हज़ार, तो दो जीरो दो जीरो, दो से जाएगा चार बार, दो से जाएगा पाँच, देना कितना था चार, दिया नहीं, देखो देना कितना था पाँच, दिया कितना चार, तो कितने की धोखाधड़ी है एक की, किस पे चार पे, एक बटे चार का मतलब कितना होता है पच्चीस परसेंट की धोखाधड़ी इसने कर दी। आगे बात समझ में किसको तो देखो दुकानदार, जो दुकानदार है दो तरीके से, खरीदते समय भी और बेचते समय। बेचते समय किस के साथ करेगा, कस्टमर के साथ करेगा। आगे बात समझ, देना कितना था हजार, दिया कितना आठ सौ। अब एक बात बताओ भैया, जो उसने दिया उसने दिया कितना है आठ सौ ग्राम, तो जो दुकानदार था उसका इन्वेस्टमेंट तो आठ सौ ग्राम ही हुआ है और प्राइस कितना ले लिया एक हज़ार ग्राम का ले लिया, तो दो सौ ग्राम का धोखाधड़ी कर दी ना। देखो ऐसा कब होगा, जब मैं आपसे कहता हूँ मैं एक दुकानदार हूँ, मैं आपसे कह रहा हूँ भाई देखो मैं जितने का लाया उतने का बेच रहा हूँ, मैं कुछ लाभ नहीं कमा रहा, तो भाई ऐसा कौन दुकानदार होगा जो कहेगा भाई जितने का लाया उतने, ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता। तो वो क्या करेगा, वो गड़बड़ी करेगा बाट में, कम तोल के देगा, प्राइस में तो कुछ कर नहीं सकता, किस किस में करेगा, कम तोल के वो आपको देगा। आगे और तो दो जगह करेगा, खरीदते समय भी और बेचते समय भी। बेचते समय कस्टमर के साथ, खरीदते समय रिटेलर के साथ, होलसेलर जो होते हैं आपके। आगे बात समझ में, तो नोट करना आप इसको भी। तो देखो भाई जब कोई दुकानदार होगा बेचते समय और खरीद, तो देखो ऐसे भी हो सकता है वो दोनों चीज एक बार ही कर ले। जैसे मैं आपसे कह दूं मैं माल लाया हजार का माल लाना कितना था हजार, लाया कितना बारह सौ। अब जब हजार लाया देने कितना था हजार, दे कितना दिया आठ सौ, तो दो बार धोखाधड़ी कर दिया तो उसको प्रॉफिट तो ज़्यादा होगा ना। तो आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछेगा बताओ कितना परसेंट का इसको प्रॉफिट हो जाएगा। ऊपर बीस का होता पहले वाले में, यहाँ कितने का हुआ पच्चीस का, तो ओवरऑल निकाल लो आप, यहाँ पे क्या लग जाएगा सक्सेस हो जाएगा आपका, ठीक है। बट देखो आप, तो देखो भाई जो आज का पहला क्वेश्चन आपका, देखो भाई आपसे पहले क्वेश्चन आपसे ये कह रहा है, कह रहा है एक बेईमान दुकानदार अपने माल को सी पी पर बेचने का वादा करता है। एक आपका दुकानदार था, उसने क्या कहा कि वो जो माल बेच रहा हूं मैं क्रय मूल्य पर बेच रहा हूं, लेकिन वह चालीस परसेंट कम वजन का प्रयोग करता है। भैया चालीस परसेंट कम का प्रयोग करा और कह रहा है लाभ परसेंट ज्ञात करो। एक बात अगर चालीस परसेंट कम प्रयोग करा, चालीस का मतलब कितना, चालीस परसेंट का मतलब होता है चालीस बटे सौ। भाई देखो देना कितना था सौ, बट दिया कितना चालीस नहीं दिया, चालीस कम दिया है तो दिया कितना है साठ। एक बात तो बताओ, दिया कितना साठ दिया, देना कितना था सौ देना था, तो भैया चालीस परसेंट कम कर देना। या आप एक बात बताओ, अगर चालीस कम कर दिया भैया, जब अनुपात करोगे दो अनुपात पांच होता है, दो बटे पांच, भैया देना पांच था, दो कम दिया तो दिया कितना है तीन तो दिया, अरे कितना दिया तीन।
कितनी घोटाले बाजी कर दी, दो की। तो एक बात तो बताओ, देना तीन था दिया, सॉरी देना पांच था दिया तीन, तो कितना कम दिया, दो, किस पे तीन, तो दो बटे तीन का मतलब कितना होता है, छियासठ सही दो बटे तीन या sixty six point six six percent आप कह सकते हो। दोबारा देख लो आप, मैंने आपसे कहा था कम वैल्यू बाद में रखना, बड़ी वैल्यू बाद में। चालीस परसेंट मतलब कितना होता है, चालीस बटे सौ, दो बटे पाँच। माल देना कितना था पाँच, बट दो कम दिया, दिया कितना तीन, तो भैया तीन देना था, पाँच देना था, दिया तीन, तो कितना कम कर दिया, दो कम कर दिया, किस पे, तीन पे, दो तीन का कितने परसेंट, तो आंसर क्या हो जाएगा आपका छह। देखो जो इसने दो कम करा ये तो इसका लाभ है। आप एक बताओ, जब वो कह रहा है मैं सीपी पर बेच रहा हूं तो लाभ कैसे लेगा, धोखाधड़ी करके, तो भैया धोखाधड़ी कितनी कर दी, दो की, तो इसका लाभ होगा, और किस पर होगा, तीन पे, दो बटे तीन का मतलब कितना होता है, छियासठ पॉइंट छियासठ परसेंट का आपको लाभ हो जाएगा। आगे समझ में नोट करें आप इसको। देखो भाई जो आपका क्वेश्चन नंबर सेकंड है, सेकंड में क्या कह रहा है आपसे, देखो भाई सेकंड में आपसे कह रहा है एक बेईमान दुकानदार अपना माल अपने सीपी पर बेचने का वादा करता है, लेकिन वह एक किलो के बजाय आठ सौ चालीस ग्राम वजन का उपयोग करता है। शुद्ध लाभ परसेंटेज लगभग क्या, देखो लगभग मैं आपको आंसर, देखो एक बताओ भाई, उसने तोला कितना, आठ सौ चालीस ग्राम, तोलना कितना था एक किलो यानी एक हजार एक हजार ग्राम, तो कम वैल्यू ज्यादा, जो ये अंतर देखो जीरो जीरो, चार से ये इक्कीस बार, चार से ये पच्चीस बार, ये तो आएगा भैया इक्कीस दिया, देना कितना था पच्चीस, तो कितने का लाभ कर दिया भैया, जो धोखाधड़ी है वो तो इसका लाभ है, तो चार का लाभ किस पे, इक्कीस पे, चार इक्कीस का कितने परसेंट है भैया, चार सौ बटे में क्या इक्कीस, तो ये आपका लगभग में उन्नीस पॉइंट समथिंग जाएगा, तो लगभग में आपका आंसर क्या हो जाएगा, उन्नीस परसेंट आपका आंसर हो जाएगा। आगे बात समझ में, किसको दिक्कत तो नहीं है भैया, कम वैल्यू ज्यादा वैल्यू, सही है भैया, नोट करें आप। देखो भाई क्वेश्चन नंबर तीन में आपसे ये कह रहा है, तीन में आपसे कह रहा है एक बेईमान दुकानदार अपने माल को तीस परसेंट लाभ पर बेचने का वादा करता है। वो दुकानदार कह रहा है भाई मैं अपने माल को तीस परसेंट लाभ पर बेचूंगा, तो एक बात तो बताओ तीस का मतलब कितना होता है, तीस बटे सौ, यानी दस के माल को आपका तेरह का बेचेगा भाई। अरे किसको दिक्कत तो नहीं है, तीस परसेंट मतलब कितना, तीस बटे सौ, जीरो जीरो, अगर दस रुपए का माल था तीन का लाभ लेगा तो कितने का बेचेगा, तेरह का बेचेगा। अब आगे क्या हुआ, लेकिन वह एक किलो के बजाय आठ सौ ग्राम वजन का प्रयोग करता है। देखो करना कितना था हजार, बटकारा कितना आठ सौ, तो भैया देखो यहां भी लाभ कमाया और यहां भी लाभ कमाया, तो दो तरीके से लाभ कमा रहा है, तो भैया दो जीरो दो जीरो जीरो जीरो, तो भैया आठ अनुपात तेरह आ गया ना। जो माल आठ का था वो फाइनली कितने का बिकेगा, तेरह का। या आप एक बात ऐसे देख लो भैया, जो पैसे लिए वो तो तेरह यूनिट के लिए लिए और माल कितना दिया, आठ यूनिट दिया, तो लाभ कितने कमाया, पांच, किस पे आठ। और आपको पता होगा एक बटे आठ साढ़े बारह, तीन बटे आठ साढ़े सैंतीस, पांच बटे आठ साढ़े बासठ परसेंट। तो भैया जो लाभ होगा इसको वो होगा साढ़े बासठ परसेंट का।
आगे बात समझ में किसको दिक्कत तो नहीं आता? ठीक है भैया, नोट करें आप इसको भी। देखो भाई क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे ये कह रहे हैं, देखो फोर में आपसे कह रहा है एक बेईमान दुकानदार अपने माल को चौवालीस परसेंट हानि पर बेचने का वादा करता है। भाई एक दुकानदार है, वो कह रहा है भाई जब मैं अपने माल को बेच रहा हूं मैं चौवालीस परसेंट की हानि पर बेच रहा हूं। देखो चौवालीस परसेंट का मतलब कितना होता है, चौवालीस बटे सौ, चार से पच्चीस बार और चार से ग्यारह बार। वो कह रहा है भाई जो मेरा पच्चीस का माल था मैं ग्यारह की हानि पर बेच रहा हूं, तो भाई जो माल पच्चीस का था अगर ग्यारह की हानि पर बेचेगा तो चौदह का बेचेगा, सीधी सी बात है। अरे किसको दिक्कत नहीं होता। अब आगे क्या हुआ, लेकिन वह एक किलो की बजाय नौ सौ दस ग्राम वजन का प्रयोग करता। भाई देखो देना कितना था हजार, बट दिया कितना नौ सौ दस। तो एक बात बताओ, जीरो जीरो पच्चीस सौ का सौ, सात से जाएगा तेरह बार, सात से जाएगा दो बार, तो क्या आ गया तेरह अनुपात आठ। भाई जिसका माल का जो मूल्य था वो तेरह था, बे कितने का दिया आठ का। या आप ऐसे बात करो भैया जो पैसे लिए वो तो आठ रुपये लिए, बट माल कितने का दे दिया तेरह का, तो कितने की हानि होगी पाँच की, इस पे तेरह, पाँच तेरह का कितने परसेंट है, तो पाँच सौ बटे तेरह, तेरह तिया उनतालीस, ग्यारह बचेंगे एक सौ दस, तेरह अट्ठे एक सौ चार। आपका एक ही आंसर है अड़तीस पॉइंट चार परसेंट की इसको लॉस हो जाएगा। आगे बात समझ में नोट करें आप। देखो भाई आगे देखो क्वेश्चन नंबर पांच में आपसे कह रहा है, देखो भाई पांच में आपसे कह रहा है एक दुकानदार पंद्रह परसेंट अधिक मूल्य अंकित करता है। देखो पंद्रह परसेंट मतलब कितना होता है पंद्रह बटे सौ, पांच से तीन बार, पांच से बीस बार। जिस अगर किसी का सी पी बीस रुपए था उस पर तीन अधिक अंकित करे, यानी कितना लिखेगा तेईस लिखेगा। अगर नहीं पता देखो इधर देखो आप पंद्रह परसेंट, पंद्रह परसेंट को जब लिखोगे पंद्रह बटे सौ, पाँच तिया पंद्रह, पाँच से ये बीस बार। भैया जो जिसका सी पी बीस था उस पर तीन बढ़ा के लिखा होगा पंद्रह परसेंट, तो कितना हो गया भैया बीस से हो जाएगा तेईस। किसको दिक्कत तो नहीं है। अब आगे क्या हुआ, कह रहा है एक किलो की बजाय देखो उसने पंद्रह परसेंट तो अधिक अंकित कराई, बट भैया उसने एक किलो के स्थान पर नौ सौ बीस ग्राम का प्रयोग करा है, तो भैया देना कितना था एक हज़ार, बट दिया कितना नौ सौ बीस हो गया आपका। देखो जीरो जीरो तेईस चौका बानवे, बीस पंजे सौ, तो चार का माल पांच में बेच रहा है तो लाभ कितने का है, या आप ऐसे कह दो पांच देना था बट दिया कितना चार, तो एक की धोखाधड़ी करी किस पे, और एक बटे चार का मतलब कितना होता है पच्चीस परसेंट का इसको लाभ हो जाएगा। समझ में आ गया सबको भाई, नोट करो आप। देखो भाई क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है एक दुकानदार अपनी वस्तु पर क्रय मूल्य से सत्रह परसेंट ज्यादा अंकित करता है। भाई देखो जो माल सौ रुपए का था, जो माल सौ का था इसने आपका एक सौ सत्रह लिख दिया। आगे क्या हुआ, बेचते समय वह एक किलो के जगह आठ सौ पैंतालीस ग्राम वजन का प्रयोग कर। देखो देना कितना था एक हजार ग्राम, बढ़ दिया कितना आठ सौ पैंतालीस ही दिया इसने। आगे कह रहा है शुद्ध लाभ बताओ। देखो एक बात बताओ, दो जीरो दो जीरो दो जीरो दो जीरो। तो एक बात बताओ, ये आठ सौ पैंतालीस है, ये आपका हो जाएगा ग्यारह सौ सत्तर। किसको दिक्कत तो नहीं यहाँ तक? अब आप मुझे अगर कट रहा है तो आप काट दो, पाँच से काट दो, पाँच एकम पाँच, तीन बचे, पाँच एक तीस, चार बचे, पाँच निम पैंतालीस, पाँच से चला जाएगा आपका, पाँच दूनी दस, पाँच ते पंद्रह, पाँच चौक बीस, देखो तेरह से कट रहा है, तेरह से तेरह बढ़ जाएगा, और ये तेरह कम तेरह, तेरह अट्ठे एक सौ चार। तो जो माल तेरह का था आपने फाइनली वो अट्ठारह का बेचा, या आप कह दो जो दुकानदार था उसने अट्ठारह रुपये लिए बट माल बस तेरह रुपये का दिया। तो कितने की धोखाधड़ी है, पाँच किस पे, तेरह पे, पाँच तेरह का कितने परसेंट है। अभी आपकी फिगर ऐसी सेम टू सेम आई थी, अड़तीस पॉइंट चार छः परसेंट, ये आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया सबको? नोट करें आप। देखो भाई क्वेश्चन नंबर सेवन में आपसे कह रहा है, सेवन में आपसे कह रहा है एक व्यापारी दोषपूर्ण भार का उपयोग करके अपने आपूर्तिकर्ता और उसके ग्राहक दोनों को धोखा देता है। जब वह आपूर्तिकर्ता से खरीदता है तो वह संकेतित भार से बीस परसेंट अधिक लेता है। भैया लेना सौ था, ले एक सौ बीस लिया। आगे कह रहा है जब वह अपने ग्राहक को बेचता है तो वह संकेतित वजन से बीस परसेंट कम देता है। यदि वह लागत मूल्य पर अपने सामान को बेचता है तो उसका शुद्ध लाभ परसेंट क्या होगा। देखो बच्चे यहाँ पे कुछ सक्सेसिव लगा देंगे, भैया बीस का खरीदते समय, बीस का बेचते समय, तो बीस प्लस बीस गुणा बीस, बीस प्लस बीस प्लस बीस गुणा बीस बटे सौ, और उनका उनका आंसर क्या जाएगा चौवालीस परसेंट, और आंसर क्या हो जाएगा आपका गलत हो जाएगा। ये आपका सक्सेसिव नहीं है क्योंकि यहाँ पे आपका बेस सेम नहीं है। आप मुझे बताओ, अगर उसने बीस परसेंट खरीदते समय ज्यादा ले लिया, बीस परसेंट मतलब कितना होता है एक बटे पांच, लेना कितना था पांच, बट लिया कितना छह। अब आगे क्या हुआ भैया बीस परसेंट कम दिया, देना कितना था सौ, बट दिया कितना अस्सी। आप इसको भी ऐसे लिख लो भैया बीस परसेंट ज्यादा लाया, लाना कितना था सौ, बट लाया कितना एक सौ बीस, देना कितना था सौ, बट दिया क्या बीस परसेंट कम, कितना दिया होगा अस्सी। तो एक बात हो, सौ से सौ कट जाएगा, बीस चौक अस्सी, बीस पंजे सॉरी चालीस, चालीस से काटो, चालीस दूनी अस्सी, चालीस तिया एक सौ बीस, पर दो का माल तीन का बेच दिया। या आप कह दो प्राइस तो तीन के लिए, बट माल कितने का दिया दो का, तो लाभ कितना कमाया एक, किस पे दो पे, अरे एक बटे दो का मतलब कितना होता है पचास परसेंट का इसको लाभ हो जाएगा। आगे बस ये आपका सक्सेस सक्सेसिव नहीं कभी आप लगा दो बीस प्लस बीस प्लस बीस गुणा बीस बटे सौ, कभी आप क्या हो भैया आंसर इसका बीस और बीस चालीस और चार चौवालीस परसेंट आएगा। देखो आपको ऑप्शन में ये भी दे रखा है बट ये ऑप्शन आपका नहीं होगा, आंसर क्या होगा पचास परसेंट आपका आंसर होगा। ठीक है भाई, नोट करो। तो भाई आगे देखो क्वेश्चन नंबर आठ में आपसे कह रहा है, आठ में आपसे कह रहा है एक बेईमान दुकानदार खरीदते वक्त साढ़े बाईस परसेंट की और बेचते वक्त छह पॉइंट छह परसेंट की बेईमानी करता है। वह सामान को ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट हानि पर बेचने का दावा करता है, उसका लाभ परसेंट क्या होगा? देखो साढ़े बाईस परसेंट, जब आप साढ़े बाईस परसेंट की बात करते हो, देखो एक बटे चालीस का मतलब होता है ढाई परसेंट, एक बटे चालीस का मतलब कितना होता है ढाई, और देखो ढाई का नौ गुना होता है, तो भैया साढ़े बाईस का मतलब कितना होगा? अगर आप सोल्व करना अगर दिक्कत हो, साढ़े बाईस परसेंट, परसेंटेज हटाना नीचे दो जीरो लगाना, इसका मतलब आपका होता है नौ गुना है ढाई का, तो नौ बटे चालीस। किसको दिक्कत तो नहीं है भैया? धोखाधड़ी करी है, माल चालीस दिया, नौ की धोखेधड़ी, तो भैया देना कितना था उनचास और दिया कितना चालीस दिया। भैया नौ की धोखाधड़ी करी है ना उसने साढ़े बाईस की, साढ़े बाईस का मतलब कितना है नौ बटे चालीस, भैया देना दिया कितना चालीस, नौ के धोखाधड़ी करी तो देना कितना था उनचास देना था, चालीस दिया। समझ में आ गया। अब आगे क्या कह रहा है सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट की बेईमानी और सिक्स पॉइंट सिक्स का मतलब कितना होता है भैया एक बटे पंद्रह, एक बटे पंद्रह, देना कितना था पंद्रह, बट दिया कितना चौदह दिया। किसको दिक्कत तो नहीं है, बेईमानी करी है। अब कितने की हानि ले ली ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट की, ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट, ये ग्यारह से घटता है तो इसका मतलब कितना होगा एक बटे नौ, देना कितना था नौ, बट दिया कितना आठ दिया। आगे बात समझ में होगी। देखो आपका, देखो आप मुझे बताओ, जब आप काट पीट करोगे, देखो आठ पंजे चालीस, किसको दिक्कत तो नहीं है, पंद्रह पंजे तीन से तीन से कुछ कठिन रहा आपका। Six point six six percent, इसको आप कहते हो छः सही दो बटे तीन परसेंट, अट्ठारह बीस बटे तीन बटे में दो जीरो, तो बीस पंजे सौ, तो एक बटे पंद्रह तो होता है, क्या दिक्कत है, एक बटे पंद्रह ही होता है भाई। देखो इतने की उसने धोखाधड़ी करी है, गलत हो गया। देखो देना कितना था पंद्रह, बट दिया कितना चौदह दिया उसने। मैंने क्या कहा था जो कम देगो पहला आएगा, देना कितना था पंद्रह, बट दिया कितना चौदह दिया है। अरे ये तो आपको पता ही हानि हुई इसको इतने की। तो एक बात बताओ, देखो पाँच तिया पंद्रह, तीन तिया नौ, सात दूनी चौदह, सात सत्ते उनचास, दो तिया छः अनुपात सात, तो जो छः था वो सात, तो क्या होगा इक्कीस पे, अरे एक बटे छः का मतलब कितना होता है सोलह सही दो बटे तीन परसेंट, या इसको आप कह दो sixteen point six six percent. आप दोबारा देख लो भाई, भाई देखो बाईस पॉइंट पाँच परसेंट की इसने क्या करी खरीदते समय, भैया खरीदना कितना था चालीस, पर लाया कितना उनचास लाया, किसको दिक्कत तो नहीं है। अब आगे क्या हुआ, और बेचते वक्त क्या करा सिक्स पॉइंट सिक्स परसेंट की, भैया देना कितना था पंद्रह, बट दिया कितना चौदह दिया, किसको दिक्कत तो नहीं है। अब आगे क्या कह रहा है ग्यारह पॉइंट ग्यारह परसेंट की हानि का वादा कर रहा है, तो भैया ग्यारह पॉइंट ग्यारह का मतलब कितना होता है एक बटे नौ, कह रहा है नौ का माल है, दे कितने का रहा हूँ आठ का दे रहा हूँ। तो एक बात तो जब आप काट पीट करोगे तो छः का माल सात में बिक रहा फाइनली। तो तो ये जो अगर आप कह दो सात की इन्वेस्टमेंट करिए कस्टमर ने और माल कितने का पा रहा है छः का, तो जो कस्टमर तो उसके साथ कितने की हानि हो रही है एक रुपए की, किस पे छः पे, तो एक बटे छः का मतलब कितना होता है सोलह सही दो बटे तीन परसेंट का कस्ट रिटेलर को लाभ हो रहा होगा। आगे बस समझ में नोट करो।
देखो भाई क्वेश्चन नंबर नाइन में आपसे कह रहा है, देखो भाई नाइन में आपसे कह रहा है एक बेईमान व्यापारी गलत बाटों का प्रयोग करके अपनी वस्तुओं को क्रय और विक्रय करते समय, यानी खरीदते समय और बेचते समय दोनों बार एक्स परसेंट तक बेईमानी करता है, उसकी लागत पर प्राप्त लाभ प्राप्त प्रतिशत क्या होगा। देखो आपको एक बताऊं मैं, खरीदते समय भी एक्स परसेंट की हानि करी और बेचते समय भी एक्स परसेंट की हानि करी, कह रहा है ओवरऑल लाभ कितना होगा। देखो एक बात बताओ, देखो बच्चे इसका जो आंसर लगा देते हैं वो यहाँ पे सक्सेसिव लगा देते हैं, पहले लाभ पहले एक्स की हानि, दो बार एक्स की हानि, तो x plus x plus x गुणा एक्स बटे सौ। भाई देखो क्या होता है, ये आपका एस एस सी में क्वेश्चन आया था, वहां पे क्या था, बच्चों ने इसका क्या लगाया, ये आंसर नहीं लगाया, आंसर क्या होता होगा इसका। देखो एक बताओ, अगर इसको माल लाना था सौ, कितना लाना था सौ, बट लाया कितना एक्स परसेंट फालतू, तो कितना लाया होगा सौ प्लस एक्स लाया होगा। भैया कम वाली यहाँ पे, ज्यादा वाली बाद में। अब आगे क्या हुआ भैया, आगे आपका हुआ भैया देना कितना था, बेचते समय देना कितना था सौ, बट एक्स परसेंट कम दिया तो कितना दिया होगा सौ माइनस एक्स दिया होगा। अब देखो सौ से तो कट ही जाएगा, अनुपात क्या आएगा सौ माइनस एक्स और यहाँ क्या आएगा सौ प्लस एक्स। किसको दिक्कत तो नहीं है। अब आप मुझे, अगर मैं आपसे पूछता हूँ लाभ कितने का होगा, तो जब आप इसको प्लस करोगे, आप इसमें से माइनस करोगे तो एक्स और एक्स तो प्लस हो जाएगा आपके, तो लाभ कितने का होगा टू एक्स का। किस पर होगा तो दो एक्स बटे में सौ माइनस एक्स गुणा में क्या सौ परसेंट। तो जो आपका आंसर होगा, आपका आंसर इसका ये होगा। आगे बस में, बट अगर ये ऑप्शन आपको वहां नहीं मिलता, सुनते रहना, अगर ये ऑप्शन आपको वहां नहीं मिलता तो आप फिर क्या लगा देना x plus x plus x गुणा एक्स बटे सौ, ये आपका क्या हो जाएगा, आपका टू एक्स हो जाएगा, दो से कितनी बार जाएगा ये पचास, तो फिर आपका आंसर क्या हो जाएगा, फिर आपका आंसर हो जाएगा टू एक्स प्लस, सॉरी गलत हो गया, टू एक्स, एक्स की तो एक्स की मल्टीप्लाई होगी ना, तो क्या होगा एक्स स्क्वायर बटे सौ, फिर ये आपका आंसर हो जाएगा। आगे बात समझ में क्या भैया, अगर आपको ये ऑप्शन में नहीं मिलता तो आप इसको लगा देना, बट अगर दोनों ऑप्शन में है तो आपका सही आंसर ये होगा। आगे बात समझ में, जैसा भी आपका क्वेश्चन आता है जिसमें आपसे कह रहा था पचास परसेंट आंसर, आप चौवालीस मत लगा देना, अगर वहां पे आपको पचास ना मिले तो आप चौवालीस लगाना, बट अगर पचास और चौवालीस दोनों हैं तो आप आंसर क्या लगाओगे, पचास परसेंट आप आंसर लगाओगे। आगे बात समझ में, क्योंकि ये बैंक में क्वेश्चन आया था, एस एस सी में भी आया था, तो बच्चों ने क्या काम करा, बच्चों ने इसका आंसर ये लगाया और एस एस सी ने क्या करा गलत, फिर पेटिशन डाली लोगों ने, तो फिर आपका इसको गलत करके ये सही कर दिया गया। आगे बात समझ में, तो अगर आपको ये दिखता है तो इसका आंसर ये होगा, याद रखना आप इस बात को, ठीक है, नोट करें बात। देखो भाई क्वेश्चन नंबर दस में आपसे कह रहे हैं, देखो भाई दस में आपसे कह रहा है एक दुकानदार अपने माल को सी पी से चौबीस परसेंट ऊपर रखता है। देखो चौबीस परसेंट का मतलब कितना होता है, चौबीस बटे में क्या सौ, चार से ये छह बार, चार से ये पच्चीस बार। जो माल पच्चीस का था उस पर छह अधिक अंकित करेगा, कितना लिखेगा, इकतीस लिख। किसको दिक्कत तो नहीं आता। अब आगे क्या हुआ, पंद्रह परसेंट की छूट देता है। पंद्रह परसेंट का मतलब कितना, पंद्रह बटे सौ, पाँच से तीन बार, पाँच से बीस बार। जो माल बीस रुपए का था अगर उस पर तीन की छूट देगा कितने का बिकेगा, सत्रह का बिकेगा। किसको दिक्कत तो नहीं है। अब आगे क्या कह रहा है, कह रहा है बेचते समय वह प्रत्येक एक किलो सामान में, देखो देना कितना था एक किलो, बट एक सौ एक ग्राम कम देता है। एक सौ एक अगर ग्राम कम दे रहा है तो कितना दे रहा है, आठ सौ निन्यानवे दे रहा है। सीधी सी बात है। तो कह रहा है उसका लाभ क्या होगा। हो गया आपका क्वेश्चन। देखो पच्चीस गुणा बीस पांच सौ होता है भाई, पांच सौ से कितनी बार जाएगा, दो बार जाएगा। किसको दिक्कत तो नहीं है। अब देखो सत्रह से तो कटेगा नहीं है, अरे सत्रह पंचे पिचासी, चार बच्चे का उनचास नहीं कटता, बट देखो इकतीस से पूरा पूरा जाएगा। देखो इकतीस दूनी बासठ होगा। अब देखो लास्ट में नौ आ रहा है, क्या आ रहा है, नौ। तो भैया अगर यहाँ पर लास्ट में नौ है तो इकतीस में किसकी मल्टीप्लाई करोगे आपको नौ प्राप्त हो, नौ की, तो कितना जाएगा आपके ये उनतीस। तो एक बात तो बताओ, उनतीस का माल सत्रह दूनी चौंतीस, चौंतीस का एक दिया, या आप कह दो चौंतीस रुपए लिए माल उनतीस का दिया, तो कितने की धोखाधड़ी है, पांच। किस पे, पांच बटे उनतीस, इसका कितने परसेंट, देखो ये पांच सौ होगा भाई आपका, पांच सौ बटे उनतीस, उनतीस एक हम उनतीस, इक्कीस बचे दो सौ दस हो जाएंगे, तो भैया सत्रह के आसपास जाएगा आपका, तो सत्रह पॉइंट चौबीस परसेंट का इसको लाभ हो जाएगा। समझ में आ गया सबको, नोट करें आप इसको। देखो भाई क्वेश्चन नंबर ग्यारह, देखो जो क्वेश्चन नंबर ग्यारह है ये आपका बैंक में आया हुआ है, इसमें इसने सब कुछ दे दिया आपका, इतने की छूट देगा, इतने परसेंट अधिक अंकित करेगा, इतना आके जाएंगे, इतना लिया, इतना दिया। तो देखो सही से देख लेना आप। आप मुझे बताओ, कह रहा है पैंतीस परसेंट ऊपर अंकित करता है, कह रहा है एक दुकानदार अपने माल को सी पी से पैंतीस परसेंट ऊपर रखता है। देखो पैंतीस का मतलब होता है पैंतीस बटे सौ, पाँच सत्ते पैंतीस, पाँच से बीस पर, यानी जो माल बीस रुपये का था उस पर लिखा सत्ताईस। किसको दिक्कत तो नहीं यहाँ तक। अब आगे ये कह रहा है, कह रहा है तेईस परसेंट की छूट देता है ग्राहक को, अगर तेईस की छूट दी तो जो माल सौ का था अगर तेईस की छूट देगा तो सतहत्तर का देगा भाई, किसको दिक्कत तो नहीं है। अब आगे क्या हुआ, कह रहा है खरीदने के समय वह एक किलो के बजाय कितना लाया, ग्यारह सौ बीस, लाना कितना था हजार, बट लाया कितना ग्यारह सौ बीस। मैंने आपसे कहा था इधर कम वाली फिगर जब वो धोखाधड़ी की बात करेगा। आगे क्या हुआ, सामान बेचने के समय वह एक किलो के बजाय एक किलो के बदले आठ सौ अस्सी ग्राम का प्रयोग करता है। देना कितना था भाई एक हजार, बट दिया कितना आठ सौ अस्सी। बात खत्म भाई। देखो ये तो लाभ है, छूटे तो आपकी जैसे कहता हूँ वैसे ही आएगा, बट जो ये आएगा ना इधर इतने के धोखाधड़ी इतने कम दे दिया, वो आपका कम ज्यादा ही आएगा सदैव। अब देखो आप सोल्व तो करना बस आपको, देखो ये तो पूरा पूरा कट जाएगा आपका, इस जीरो से वाली जीरो कट जाएगी आपकी, किसको दिक्कत तो नहीं है। अब देखो और काट लो, अब देखो ग्यारह से ये आठ बार जाएगा, ग्यारह से ये सात बार जाएगा।
आठ एकम आठ, आठ चौक बत्तीस, और काट दो आप, दो से काट दो, दो से ये दस बार, दो से ये सात बार, तो ये कितना बन जाएगा आपका एक हज़ार अनुपात सात सत्तर उनचास, चार कैरी सात दो चौदह चार, one eighty nine into seven. जब आप करोगे सात निम तिरसठ, छः कैरी सात अट्ठे छप्पन और छः बासठ, छः कैरी सात एवं सात और छः तेरह, तो जो एक हज़ार का माल था वो कितने का बिका फाइनली, इतने का। तो एक काम करूँ, इस जीरो से पॉइंट लगा दूँ तो जो सौ सुपर हुई तो लाभ होगा, तो कितने का लाभ होगा, बत्तीस पॉइंट तीन परसेंट का इसको लाभ हो जाएगा। समझ में आ गया? इसमें आपकी सारी चीज़ आ गई, छूट, अंकित मूल्य अधिक करता है, इतने के बेचते समय इतने खरीदते समय, सब चीज़ आ गई आपकी। ये आपका बैंक में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है भाई, नोट कर लो आप इसको। देखो भाई क्वेश्चन नंबर बारह। अब देखो ये तो आपके रुपए में चल रहे थे, कुछ क्वेश्चन आपके यहाँ कपड़े में आते हैं कि भाई लाना एक मीटर था, लिया एक सौ बीस मीटर सेंटीमीटर, है ना, कपड़े में आता है, यानी लाना सौ सेंटीमीटर था, ले आया अस्सी। तो देखो क्या कह रहा है आपसे अगले क्वेश्चन में, कह रहा है एक कपड़े व्यापारी खरीदते समय एक मीटर के स्थान पर एक सौ बीस सेंटीमीटर जबकि बेचते समय एक मीटर की जगह अस्सी सेंटीमीटर नापता है, इसके साथ वह बीस परसेंट की छूट भी देता है, उसका लाभ क्या होगा। देखो एक बताओ भाई, लाना कितना था, सौ लाना था भाई, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होते हैं, लाना कितना था सौ, बट लाया कितना एक सौ। और बेचते समय क्या काम करा, देना एक मीटर था, एक मीटर में सौ सेंटीमीटर, देना कितना था सौ, बट दिया कितना अस्सी मीटर, अस्सी सेंटीमीटर दिया। और आगे क्या कह रहा है बीस परसेंट की छूट भी दी, बीस का मतलब एक बटे पांच, जो माल पांच का था वो कितने का बेचा, चार का बेचा। देखो सौ से सौ कटेगा आपका, ठीक है भाई, जीरो जीरो चार दूनी आठ, पांच दूनी, जो दस का माल था फाइनली बारह का बिका। अब एक जीरो यहां लगा दो, एक जीरो यहां लगा दो, जो सौ होता है तो लाभ होता है, तो कितने का लाभ होगा, बीस परसेंट का इसको लाभ हो जाएगा। आगे समझ में किसको दिक्कत तो नहीं है, नोट करो आप। देखो भाई क्वेश्चन नंबर तेरह में आपसे क्या, तेरह में आपसे कह रहा है एक व्यापारी के परसेंट लाभ पर सामान ग्राहक को बेचता है। एक व्यापारी ने कहा भाई जो मैं तुमको सामान बेच रहा हूँ के परसेंट के लाभ पर बेच रहा हूँ। भाई देखो अगर के परसेंट के लाभ पर बेचा, अगर मैं आपसे कह दूँ जो एक्स का माल था वो वाई का बेचा, तो मैं आपसे कह दूँ अगर जो अनुपात था वो आपका एक्स अनुपात वाई था, किसको दिक्कत तो नहीं है, सही है। अब आगे क्या कह रहा है, कह रहा है एक किलो के स्थान पर आठ सौ अस्सी ग्राम ही तोलता। देखो तोलना कितना था, एक हज़ार तोलना था, बट तोला कितना आठ सौ अस्सी, कम वाली ज्यादा वाली। आगे कह रहा है इस देखो ओवरऑल क्या हुआ, जिसको ओवरऑल हुआ है, ओवरऑल कह रहा है भैया यदि उसका लाभ कितना हो पच्चीस परसेंट, तो पच्चीस का मतलब कितना होता है पच्चीस बटे सौ, एक बटे चार, चार का माल पांच का बेच दिया होगा। अब अगर मैं आपसे पूछूं एक्स और वाई का मान क्या तो आप क्रॉस मल्टीप्लाई तो करते हो इसकी, अरे करते हो, तो एक बात जीरो जीरो, जब आप इसकी इसमें करोगे तो एक्स अनुपात वाई आपका क्या आएगा, देखो चार सौ इसके इसमें करोगे ना चार सौ, अरे कितना आएगा चार सौ चालीस, जीरो जीरो चार से दस बार चार से, तो जो माल दस का तो उस पर ग्यारह लिखा होगा, या जो दस का माल तो ग्यारह का बिका होगा, तो कितने का लाभ होगा एक, किस पे, तो एक बटे दस का मतलब कितना होता है, यानी इसको दस परसेंट का प्रॉफिट हो रहा था। के का मान कितना है दस परसेंट आपका आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया सबको, नोट करो। देखो भाई इसका आप दूसरा तरीका और देख लो। देखो जैसे मैं आपसे कहता हूं भाई एक हजार ग्राम का जो मूल्य था वो आपका एक हजार रुपये था, कितना था एक हजार रुपये था। आगे बात समझ में। अब अगर इसने आठ सौ अस्सी ग्राम दिया, भाई अगर एक हजार का एक हजार था, एक ग्राम का एक, एक रुपया होगा, तो अगर आठ सौ अस्सी दिया तो इसने आठ सौ अस्सी रुपये का तो माल दिया है। बात समझ में आ गई। अब आठ सौ अस्सी का माल दिया, पच्चीस का लाभ कमाया। जब आप इसका पच्चीस परसेंट निकालोगे, पच्चीस का मतलब होता है एक बटे चार, चार दूनी आठ, चार दूनी आठ, तो भैया इतने का तो इसने लाभ कमा लिया होगा इस पे, तो बेका कितने का होगा ग्यारह सौ रुपये का नहीं बेका होगा। भैया ये एक बात बताओ, जो माल ग्यारह सौ रुपये का था वो बेका कितने का है, या आप कहते हो जो माल आठ सौ अस्सी रुपये का था वो ग्यारह सौ का बेका, तो यहाँ पे तो सौ रुपये का था, बेका कितने का है ग्यारह सौ रुपये का, तो प्रॉफिट कितने का है सौ, किस पे हजार पे, तो भैया इसका मतलब क्या होगा आपका एक एक बटे दस, और एक बटे दस का मतलब कितना होता है दस परसेंट का इसको यहाँ पे लाभ हो रहा होगा। ऐसा कर लो या ऐसा कर लो, आपकी इच्छा है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में आपसे कह रहा है, देखो भाई फोर्टीन में आपसे कह रहा है एक व्यापारी अपनी बिक्री पर साढ़े बारह परसेंट लाभ का दावा करता है। वो कह रहा है मुझे साढ़े बारह परसेंट का लाभ होगा। साढ़े बारह का मतलब कितना था एक बटे आठ, यानी जो माल आठ का था मैं उसको नौ का बेचूंगा। आगे बात समझ में। अब आगे कह रहा है लेकिन वास्तव में एक किलो की जगह गलत वजन तोल के पच्चीस परसेंट का लाभ कमाता है। ज्ञात कीजिए उसने वास्तव में कितना सामान बेचा। एक बात बताओ, आपको तो पता नहीं, उसने कहा कि एक हजार की एक हजार की जगह पता नहीं कितना बेच रहा है। अगर मैं आपसे कह दूं भाई एक्स अनुपात वाई था, ये ओवरऑल क्या लाभ हुआ है पच्चीस परसेंट, यानी चार का माल पांच का बिकेगा फाइनली। तो एक बात तो इसके आप यहां करते हो, इसके आप यहां करोगे, तो जो आपका x अनुपात y आएगा नौ चौक छत्तीस और आठ पंजे चालीस। तो एक बात तो बताओ, देखो छत्तीस बटे चालीस कितना आएगा ये चार नेम छत्तीस, चार धाम चालीस। तो एक बात तो बताओ, देना कितना था दस, दिया कितना नौ, तो भैया देना तो एक हजार ग्राम था, तो दस का मान कितना है एक हजार, तो दिया कितना है नौ, नौ का मान कितना आएगा नौ सौ ग्राम। अरे जीरो जीरो एक का मान कितना आएगा सौ, तो नौ का मान कितना आएगा नौ सौ ग्राम। अगर वो आपसे पूछता कि कितना कम दिया, तो भैया दस देना था, दिया नौ, कम कितना दिया है एक, एक का मान कितना जाएगा सौ आ जाएगा। समझ में आ गया, नोट करो।
देखो भाई क्वेश्चन नंबर पंद्रह में आपसे ये कह रहा है, पंद्रह में आपसे कह रहा है एक दुकानदार अपनी वस्तुओं को क्रय मूल्य पर बेचने का दावा करता है, लेकिन वह नौ सौ पैंतालीस ग्राम के स्थान पर कुछ कम वजन का प्रयोग करता है। भाई देना कितना था नौ सौ पैंतालीस, बट कुछ कम दिया तो उसे पूरे सौदे में छब्बीस परसेंट का लाभ होता है। छब्बीस का मतलब होता है छब्बीस बटे सौ, दो से तेरह बार, दो से पचास बार, यानी जो पचास का माल था छब्बीस परसेंट का, जो माल पचास का था वो बिकेगा तिरसठ रुपए का। या आप कह दो देना तिरसठ था, दिया पचास, किसको दिक्कत तो नहीं है। तो आगे ये कह रहा है तो ज्ञात करें उसने नौ सौ पैंतालीस ग्राम की जगह कितना वजन का प्रयोग करा। एक बात तो बताओ, देना कितना था तिरसठ, इस तिरसठ का मान कितना है नौ सौ पैंतालीस है, तो एक का मान कितना आ गया पंद्रह, तो दिया कितना है पचास, पचास का पंद्रह गुना कितना होगा पंद्रह पंजे पिछहत्तर, इसने दिया है साढ़े सात सौ ग्राम, देना इतना था दिया इतना, तो आंसर क्या है साढ़े सात सौ। अगर वो पूछता कितना कम दिया है तो आप माइनस कर देते, आपका आंसर फिर आ जाता। सही है, नोट करो। देखो भाई क्वेश्चन नंबर सोलह में आपसे कह रहे हैं, देखो भाई सोलह में आपसे कह रहा है एक बेईमान दुकानदार क्रय मूल्य पर साढ़े बयालीस परसेंट का हानि उठाता है, यदि एक किलो की जगह एक्स ग्राम मापता है तो उसे सोलह पॉइंट छियासठ परसेंट का लाभ होता है, तो एक्स का मान बताओ क्या होगा। देखो इसको आप खुद कर लेना, ऐसे क्वेश्चन आपको मैंने सात आठ करा दिए, ठीक है। चलो आगे आपका कल करेंगे।